नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? चलिए MCQ Series में यूनिट सेवन में आज हमारा जो टॉपिक है वो है मानव शरीर संरचना। और मानव शरीर संरचना को मैंने दो पार्ट में लिया है। आज हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो Part- 1 डिस्कस करेंगे। तो आप जितने भी हैं वो जल्दी से यहाँ पर जुड़ जाइए। बिल्कुल गुड इवनिंग। चलिए चलिए जल्दी से पहले जुड़ जाइए। यहाँ पर जितने भी आपके ग्रुप्स हैं वहाँ लिंक शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ें और उनको बेनिफिट हो। Good evening, good evening everyone, good evening. चलिए जो लोग जुड़ चुके हैं वो देखिए ज़रा, ये पहला प्रश्न आपके स्क्रीन के सामने है। मानव शरीर संरचना में ये पहला प्रश्न, कोशिका विभाजन प्रक्रम। आपको सीक्वेंस बताना है कि कोशिका विभाजन का सीक्वेंस क्या होता है। दीजिए, कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए यहाँ आंसर देने की, फिर इसको मैं डिस्कस में करूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। मानव शरीर की हम लोग बात करेंगे तो मानव शरीर की सबसे सूक्ष्मतम जो इकाई होती है, सबसे छोटी जो इकाई होती है, जो क्रियात्मक और संरचनात्मक होती है, वो कोशिका ही होती है। तो मानव शरीर में अंग, अंग तंत्र के बारे में, ऑर्गन, ऑर्गेनल सिस्टम के बारे में पढ़ने से पहले या संपूर्ण मानव शरीर को जानने से पहले हमको कोशिका के बारे में पता होना चाहिए। इसलिए पहला जो प्रश्न है वो हमारा किससे रिलेटेड है? आपका कोशिका से रिलेटेड है। चलिए एक आंसर यहाँ पर आया हुआ है आपका बी, सोनाली ने आंसर दिया हुआ है बी। देखते हैं, इसको डिस्कस करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर आपका कोशिका लिखा हुआ है। सबसे पहले कोशिका के बारे में हम जानेंगे तो आपको पता ही होगा, बी, बी आंसर आया है, वेरी गुड। चलिए और बच्चों ने आंसर दिया है, हाँ हाँ वेरी गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहाँ पर इसका जो आंसर आपका रहेगा वो आंसर जो है वो आपका बी आंसर करेक्ट है, ठीक है। अब ये जो आपका प्रश्न है ये एक्चुअली में कोशिका विभाजन के ऊपर है, ठीक है। यहाँ पर हम कोशिका की बात करेंगे तो कोशिका क्या है, तो हमारे शरीर की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई जो है वो कोशिका होती है। और कल के लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था कि किसकी खोज किसने की थी, तो वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं।
ठीक, हाँ, प्रोमेटा बिल्कुल सही है। कोशिका विभाजन मतलब कि कोई आपकी कोशिका, ठीक, विभाजित होकर दो कोशिकाओं में आपकी कन्वर्ट हो जाती है, ठीक। यहाँ पर दो और चार भी होती है, वो अर्धसूत्री विभाजन होता है, मियोसिस होता है। लेकिन माइटोसिस की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर आपका एक कोशिका दो कोशिका में आपकी विभाजित हो रही है, तो ये नॉर्मली आपका कोशिका विभाजन कहलाता है। दो प्रकार का कोशिका विभाजन होता है, आपको याद रखना है कि एक कोशिका विभाजन को हम लोग बोलते हैं माइटोसिस, ठीक है, और एक जो कोशिका विभाजन होता है उसको बोला जाता है मियोसिस। माइटोसिस को समसूत्री विभाजन कहा जाता है और मियोसिस को अर्धसूत्री विभाजन कहा जाता है। समसूत्री का मतलब होता है कि गुणसूत्रों की संख्या समान होगी, अर्धसूत्री का मतलब होता है कि गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी। तो अगर गुणसूत्रों की संख्या, आपके अंदर गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, 46, 46 गुणसूत्र आपके पाए जाते हैं और जोड़ों में रहते हैं तो 23 जोड़े गुणसूत्र आपके रहते हैं। ओके, तो यहां पर आपका 46 गुणसूत्र से अगर संतति कोशिका में, डॉटर सेल में 23 गुणसूत्र अगर आपके हैं तो आपको याद रखना है कि उस प्रोसेस को हम अर्धसूत्री विभाजन बोलते हैं, मियोसिस के नाम से बोलते हैं। और यहाँ पर अगर 46 हैं और 46 ही यहाँ पर रहेंगे गुणसूत्र क्रोमोसोम, तो यहाँ पर उसको क्या बोला जाएगा, आपका माइटोसिस या समसूत्री विभाजन कहा जाएगा। ये दोनों ही विभाजन कोशिका विभाजन है, इन दोनों ही विभाजन में अंदर एक प्रोसेस आपकी चलती है, ठीक। उस प्रोसेस का सीक्वेंस आप देखेंगे तो उस प्रोसेस का सीक्वेंस आप याद कर लीजिएगा। और इसका सरल तरीका सबसे बढ़िया क्या है, तो आप इसको कुछ नहीं करना है, आपको पी एम ए टी से आपको याद कर लेना है, ठीक है। तो पी एम ए टी मतलब प्रोफेज, ठीक, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। ओके, तो पी एम ए टी से आपको याद कर लेना है और जैसे ही कोशिका विभाजन का प्रश्न आएगा आपको तुरंत इसको टिक कर देना है। एक प्रश्न और पूछा जाता है कि कोशिका विभाजन की सबसे लंबी अवस्था कौन सी होती है, तो आपको याद रखना है कि सर्वाधिक लंबी अवस्था जिसमें सबसे ज़्यादा टाइम लगता है उसको प्रोफेज के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। चलिए, कोशिका विभाजन की सबसे लंबी अवस्था कौन सी है, तो प्रोफेज है। तो ये कोशिका विभाजन का प्रश्न यहाँ पर कंप्लीट होता है। आगे चलेंगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। बताइए, suicidal bag of the cell, कोशिका की आत्महत्या की थैली। अगर आप लेक्चर बहुत ध्यान से सुन रहे होंगे मेरे, जैसे इससे पूर्व के जो लेक्चर हैं, प्रीवियस लेक्चर हैं, वो भी कल biology का लेक्चर था, तो उसमें थोड़ा-थोड़ा मैंने आपको यहाँ बताया था कोशिका को आत्महत्या की थैली इसको कहा जाता है। खोज किसने की थी? क्रिश्चियन डी ड्यूव ने की थी, याद है?
वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आंसर इसका जो निकल कर आएगा वो कौन सा निकल कर आएगा आपका? लाइसोसोम निकल कर आएगा। बहुत अच्छा लग रहा है, आप धड़ाधड़ आंसर दे रहे हैं ना, तो बहुत अच्छा लगता है। लाइसोसोम, वेरी गुड। तो कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? लाइसोसोम। इसको एटम बम भी कहा जाता है। कभी पूछा गया कि कोशिका का एटम बम क्या है, तो आपको याद रखना है वो भैया वो लाइसोसोम है। खोज किसने की? क्रिश्चियन ड्यूड्यू ने की, वो मैंने कल आपको बता ही दिया। ठीक, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, बहुत बढ़िया, जुड़ते चलिए। मनोज गुड इवनिंग। चलो, राइबोसोम को क्या कहा जाता है, तो ये भी कल मैंने आपको बताया कि इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो that is known as protein factory, क्योंकि प्रोटीन बनाने का काम करता है। ठीक है, और इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ हम लोग जान देते हैं क्या, कि यहाँ पर एक्चुअली में दो प्रकार के राइबोसोम होते हैं। ठीक है, एक जो राइबोसोम आपका होता है, very good, mitochondria power house होता है। एक जो राइबोसोम होता है वो राइबोसोम होता है आपका सेवेंटी एस, और एक जो राइबोसोम होता है वो होता है आपका एट्टी एस। कभी-कभी ये पूछ लेते हैं कि एस का मतलब क्या है। सेवेंटी एस जो होता है वो आकार में छोटा होता है। भाई इसका जो आकार होगा या इसका जो साइज होगा वो कैसा होगा आपका, छोटा होगा। और एट्टी एस के बारे में बोला जाता है कि इसका जो साइज है या आकार है वो कैसा होगा, बड़ा होगा। तो बच्चे समझते हैं कि एस का मतलब जो होता है वो साइज होता है। नो, ये पूछा गया एक बार किसी एग्जाम में, दूसरे पीसीएस के एग्जाम में प्रश्न था कि एस क्या होता है, तो एस आपको याद रखना है कि एक यूनिट होती है जिसे हम स्वेडबर्ग के नाम से जानते हैं, स्वेडबर्ग। तो सिंपल आपको याद रखना है कि यहाँ पर एस का मीनिंग क्या होता है, तो एस का मीनिंग आपको याद रखना है दैट इज स्वेडबर्ग आपका रहता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ठीक, सेवेंटी एस प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है, एट्टी एस यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक मतलब अर्धविकसित कोशिकाएं और यूकैरियोटिक मतलब पूर्ण विकसित कोशिकाएं। ठीक, लेकिन ये जो सेवेंटी एस होता है ना, ये, ये माइटोकॉन्ड्रिया और लवक में भी पाया जाता है। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में कौन सा राइबोसोम पाया जाता है, तो आपको जो आंसर लगाना है वो कौन सा लगाना है, वो सेवेंटी एस लगाना है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया होते यूकैरियोटिक में है। लेकिन आप बच्चे यही गलती करते हैं। लेकिन आपको याद रखना है कि यूकैरियोटिक में बाकी जगह पर एट्टी एस रहेगा, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया और लवक के अंदर जो रहेगा वो सेवेंटी एस रहेगा। ठीक, तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि ये कहाँ पाया जाएगा, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया और लवक के अंदर भी पाया जाता है। लवक जंतु कोशिका में नहीं पाए जाते, पादप कोशिका प्लांट सेल के अंदर पाए जाते हैं। गोल्जी माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोला जाता है, तो इसको कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है, power house of the cell कहा जाता है। गोल्जी बॉडी को post master of the cell कहा जाता है, ट्रैफिक पुलिस कहा जाता है, यातायात प्रबंधक कहा जाता है, डाकिया कहा जाता है। तो ये सब किसको कहा जाएगा आपका, गोल्जी बॉडी को कहा जाता है। ठीक है, तो गोल्जी बॉडी के बारे में आपको याद रखना है कि इसको पोस्ट मास्टर, इसको डाकिया, इसको ट्रैफिक पुलिस, इन नामों से क्या किया जाता है आपका संबोधित किया जाता है। ट्रैफिक पुलिस, यातायात प्रबंधक, भाई ट्रैफिक पुलिस क्या करेगी, यातायात को प्रबंधित करेगी। तो सिंपल आपको ये निकनेम आपको याद रखना है, ठीक। कोशिका के जितने भी कोशिकांग हैं उसमें उनके मुख्य कार्य और उस मुख्य काम के आधार पर उसके कुछ नाम दिए गए हैं, वो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। बताइए जरा, राइबोसोम, राइबोसोमल आरएनए का भंडार गृह, राइबोसोम आरएनए या राइबोसोमल आरएनए एक्चुअली में ये होगा। यहाँ पर एक थोड़ा सा एक करेक्शन कर लीजिएगा आप, जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं ना वो इसको सेंट्रोसोम नहीं पढ़ना, ठीक है, इसको पढ़ना न्यूक्लियोलस, ठीक है। आपका न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है, तो आपका एक पार्ट होता है गाढ़ा गाढ़ा सा आपका काले कलर का, उसको न्यूक्लियोलस कहा जाता है, ठीक। तो इसको न्यूक्लियोलस आप पढ़िएगा। हाँ चेक कराते हैं, देख लेंगे क्या टेक्निकल इश्यू हो रहा है, वो टेक्निकल टीम आपकी देख लेगी। बताइए ज़रा कि यहाँ पर इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा। देखो यहाँ वही तो मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ कंफ्यूजन क्रिएट होता है कई बच्चों को। नीलम, देखते हैं कि क्लास रुक रही है तो क्या प्रॉब्लम आपकी आ रही है, वो चेक कर लेगी टेक्निकल टीम। देखिए यहाँ बहुत सारे जो आंसर मिल रहे हैं वो आपका ए आंसर मिल रहा है, और बहुत कुछ आंसर ऐसे हैं जो कौन सा मिल रहा है आपका सी मिल रहा है। दोनों में अंतर आप थोड़ा सा समझिएगा, बच्चे थोड़े से कंफ्यूज होते हैं केंद्रक और केंद्रका को लेकर। केंद्रक अलग है, केंद्रका अलग है, और इसका सही आंसर जो है वो न्यूक्लियोलस है। वो क्या है, तो वो है आपकी केंद्रिका। ये ध्यान रखना। कोशिका का मस्तिष्क किसे कहा जाता है, केंद्रक को कहा जाता है, ठीक। नियंत्रण कक्ष, जैसे हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करने का काम हमारा मस्तिष्क करता है, ठीक उसी तरह से कोशिका के जितने भी काम हैं उनको कंट्रोल करने का काम जो करेगा वो कौन करेगा, केंद्रक करता है, ठीक। केंद्रक या न्यूक्लियस के अंदर क्या-क्या पाया जाता है सर? जैसे मान लो कि ये पूरी कोशिका है, ये बीच वाला भाग जो है वो केंद्रक है। केंद्रक के भी यहीं पर एक तो क्रोमेटिन के धागे पाए जाते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आप देखेंगे कि काली सी गाढ़ी सी एक आपका एक संरचना, एक स्ट्रक्चर पाया जाता है, है ना, ब्लैक कलर का आपका एक स्ट्रक्चर देखेंगे आप डायग्राम में, इसको कहा जाता है क्या, केंद्रका। और इंग्लिश में इसको क्या बोला जाता है, तो न्यूक्लियोलस के नाम से जाना जाता है। तो जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं, हाँ इंग्लिश में थोड़ी सी गलती है, वो आप देख लीजिएगा कि यहाँ पर आप देखेंगे कि ये इसको क्या बोला जाता है, न्यूक्लियोलस कहा जाता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा आपका, न्यूक्लियोलस। वो मैंने पहले ही आपका करेक्ट करा दिया था।
ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, it would be in whole. तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि इसका क्या रहेगा, न्यूक्लियोलस रहेगा आंसर। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, है ना। तो केंद्रक अलग है, केंद्रिका अलग है। चलिए देखो, अभी ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करेगा, जैसे ऑप्शन में केवल केंद्रक ही दिया है और बाकी और पार्ट दिए तो फिर आपको केंद्रक लगाना है, लेकिन ऑप्शन में केंद्रक और केंद्रिका दिया है तो आपको केंद्रिका लगाना है। जैसे कल एक प्रश्न किया था कि आनुवंशिकता की इकाई कौन सी होती है, तो वहाँ गुणसूत्र भी दिया था, जीन भी दिया था, डीएनए भी दिया था और, अ, क्रोमेटिन के धागे कुछ और ऐसा कुछ दिया था। तो वहाँ पर आनुवंशिकता की इकाई कौन सी होगी, आपका जीन होगी। Good evening, very good evening. चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बताइए जरा, मानव शरीर की अगर मैं बात करूंगा तो सबसे बड़ी कोशिका कौन सी आपकी रहेगी? जल्दी जल्दी से उत्तर दीजिए, कौन सी रहेगी? बहुत बढ़िया, कई लोगों ने आंसर दिया है ए, बिल्कुल सही आंसर, बहुत बढ़िया, सही है। न्यूरॉन, न्यूरॉन तंत्रिका कोशिका जो रहती है वो शरीर की सबसे लॉन्गेस्ट या सबसे बड़ी कोशिका आपकी रहती है, ये ध्यान रखना है। और ओवरऑल भी अगर हम देखेंगे तो सबसे बड़ी कोशिका जो रहती है वो रहती है आपका तंत्रिका कोशिका, और मनुष्य के अंदर भी जो रहती है वो तंत्रिका कोशिका रहेगी। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो कौन सा रहेगा, आपका ए रहेगा। ठीक, अब देखिएगा जरा, अगर ये बड़ी पूछा है तो भाई छोटी भी होगी मनुष्य के अंदर। तो मनुष्य के अंदर सबसे छोटी कोशिका आपकी, आपकी जो कहलाती है वो ग्रेनुअल सेल कहलाती है, सेरेबेलम्स ग्रेनुअल सेल। मतलब आपके मस्तिष्क में एक पार्ट होता है जिसको सेरेबेलम कहा जाता है। इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो सिंपल आपको याद रखना है, मस्तिष्क का वो भाग सेरेबेलम कहलाता है। और सेरेबेलम क्या करता है, तो यहीं पे मैं आपको बता देता हूं कि सेरेबेलम शरीर के संतुलन को बनाए रखने का काम करता है। तो शरीर के संतुलन को बनाए रखने का काम सेरेबेलम करेगा। और सेरेबेलम के अंदर जो सेल होती है जिसको हम लोग ग्रेनुअल सेल के नाम से जानते हैं, ठीक, एक सेल होती है जिसको हम ग्रेनुअल सेल के नाम से जानते हैं। ये सेल आपको याद रखना है कि ये सेल आपकी सबसे छोटी सेल आपकी होती है। ठीक, एक और यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है कि आयतन के आधार पर अकॉर्डिंग टू द वॉल्यूम सबसे छोटी और सबसे बड़ी कौन सी होगी। तो अकॉर्डिंग टू द वॉल्यूम आयतन के आधार पर शुक्राणु को सबसे छोटा माना जाता है और अंडाणु को सबसे बड़ा माना जाता है। ठीक है, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, चलिए, हाँ बिल्कुल सही। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि सबसे बड़ी कोशिका और सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, तो ये आपको याद रखना है। और ओवरऑल सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है, तो आप सबको पता होगा कि शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है, ऑस्ट्रिच जो एग होता है, वो कोशिका सबसे बड़ी होती है और माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी होती है। ठीक है, चलेगा, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। बताइए जरा, डीएनए आनुवांशिकता की इकाई है, डीएनए के अंदर कौन सी शर्करा पाई जाती है?
हम्म, कुछ बच्चे आंसर बी दे रहे हैं, कुछ बच्चे आंसर सी दे रहे हैं। चलिए इसका सही आंसर क्या होगा मैं आपको बता देता हूं, बी। अधिकतर आंसर जो आ रहा है वो बी आ रहा है, शोभा सी दे रही है। देखो यहां पर आपको याद रखना है कि डीएनए के अंदर जो शुगर आपकी पाई जाती है वो पांच कार्बन युक्त पेंटोप शर्करा पाई जाती है। ठीक, तो यहां पर आपको जो आंसर लगाना है वो कौन सा लगाना है कि भाई डीएनए में किस प्रकार की शर्करा होती है, तो पेंटोप शर्करा आपकी रहती है। हेक्सोज शर्करा कौन सी होती है मैं आपको बता देता हूं। ग्लूकोज जो रहती है वो हेक्सोज, हेक्सोज का मतलब कि पांच कार्बन आपके रहेंगे, टेट्रोज का मतलब कितने कार्बन रहेंगे, चार कार्बन आपके रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर जो है वो हेक्सोज नहीं है, यहाँ पर आंसर कौन सा है, पेंटोप है। तो ये पेंटोप आपको याद रखना है। ठीक, तो ये पेंटोप शर्करा जो है वो आपकी डीएनए में पाई जाती है। डीएनए होता क्या है, तो डीएनए एक प्रकार का पॉलीमर होता है, बहुलक होता है। ठीक है, और डीएनए का पर्टिकुलर आप देखेंगे तो एकलक होता है, जिस एकलक को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। इसको क्या बोला जाता है, इसको न्यूक्लियोटाइड कहा जाता है। ठीक है, और न्यूक्लियोटाइड की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर इसके तीन पार्ट आप समझिएगा कौन कौन से आपका। एक होता है नाइट्रोजन क्षार, नाइट्रोजनस बेसिस होता है। तो जो आपकी आनुवांशिक सूचनाएं रहती हैं ना, कभी प्रश्न पूछा गया कि डीएनए में आनुवांशिक सूचनाएं कहाँ संग्रहित रहती हैं, तो नाइट्रोजन क्षार में रहती हैं। चार प्रकार की नाइट्रोजन क्षार आपकी रहती है डीएनए के अंदर। एक को बोला जाता है एडेनिन, एक को बोला जाता है ग्वानिन, एक को बोला जाता है थाइमिन और एक को बोला जाता है साइटोसिन। ठीक है, ये जो एडेनिन और ग्वानिन आपकी रहती है इन्हें कहा जाता है प्यूरिन। इस नाइट्रोजन क्षार को हम प्यूरिन के नाम से जानते हैं और ये जो नाइट्रोजन क्षार होती है इसे कहा जाता है प्रीमिडीन। ठीक, डीएनए के अंदर एडेनिन हमेशा टी के साथ और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन के साथ बॉन्ड बनाती है। तो एडेनिन हमेशा किसके साथ बनाएगी, थाइमिन के साथ। तो इनका जो कॉम्बिनेशन रहता है वो एटी और जीसी के फॉर्म में रहता है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा डीएनए में आपका एक शर्करा पाई जाती है और वो शर्करा या शुगर जो होती है वो पांच कार्बन वाली होती है। ठीक है, इसके अलावा डीऑक्सीराइबो शर्करा होती है। इसके अलावा डीएनए में क्या पाया जाता है, तो फॉस्फेट समूह पाया जाता है। ठीक, तो डीएनए में जो पाया जाएगा वो क्या पाया जाएगा, एक मिनट, डीएनए में जो पाया जाएगा वो क्या पाया जाएगा, तो सिंपल आपको याद रखना है कि वो फॉस्फेट समूह पाया जाएगा। ठीक है, तो ये फॉस्फेट जो पाया जाएगा वो यहाँ पाया जाएगा। फॉस्फेट और शर्करा डीएनए के बैकबोन का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो इतनी जानकारी आपको याद रखना है। और आनुवंशिक, आनुवंशिक सूचनाओं को, जेनेटिक मटेरियल को रखने का जो काम करेगा वो कौन करेगा, नाइट्रोजन क्षार। ठीक है, चले आगे चले।
चलिए बताइए जरा, एटीपी का पूर्ण स्वरूप क्या है? एटीपी, हाँ आरएनए में यूरेसिल आ जाता है। डीएनए और आरएनए में सबसे बड़ा अंतर है कि डीएनए में थाइमीन की जगह जो है आरएनए में वो यूरेसिल हो जाएगा। डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बताइए, बताइए जरा इसका आंसर क्या होगा? एटीपी, एटीपी का फुल फॉर्म, एटीपी का फुल फॉर्म अगर मैं बात करूंगा तो एटीपी को energy currency of the cell कहा जाता है। भाई हम जो खाना खाते हैं ना, भाई आप घर में खाते होंगे रोटी, दाल, चावल, कार्बोहाइड्रेट खाते हैं। कार्बोहाइड्रेट पचने के बाद ग्लूकोज में टूटता है और ग्लूकोज जब सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा तो माइटोकॉन्ड्रिया उस ग्लूकोज को कन्वर्ट करता है किसमें? एटीपी में। तो एटीपी क्या है? तो एटीपी आपको याद रखना है कि ग्लूकोज से निर्मित होता है, इसको energy currency of the cell के नाम से जाना जाता है। Energy currency of the cell, cell की पर्टिकुलर ऊर्जा की करेंसी इसको नाम से, इसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? वेरी गुड, इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा? बी। तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट आपका रहता है, इसका सही आंसर होगा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। बाकी कंफ्यूज करने के लिए आपको दिए हुए हैं नाम, इनका कोई मीनिंग नहीं है। यहाँ पर आपको याद रखना है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका सही आंसर है। तो आपकी जो ऊर्जा मिलती है शरीर को वो इस एटीपी से मिलती है। आप जितना उछलते हैं, जितना कूदते हैं, जो भी काम आप कर रहे हैं, आपकी कोशिकाएं कर रही हैं, वो सारी ऊर्जा किस रूप में मिल रही है? वो एटीपी के रूप में मिलती है। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। बताइए, अरे इसका तो आप आंसर दे ही देंगे, कितनी है मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या? बताइए जरा कितनी होती है मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या? बताइए कितनी होती है? अरे कोई तो ए आंसर दे दो इसमें। देखो ये भी कंफ्यूज, ये क्वेश्चन आपको लग रहा है कि सिंपल है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसलिए प्रश्न मैंने डाला है। मैंने आपको बताया कि मनुष्य के हर प्रजाति के जीव के अंदर गुणसूत्र की संख्या अलग अलग, अलग अलग प्रजाति में गुणसूत्र की संख्या अलग अलग। मनुष्य की जो प्रजाति होती है उसमें मनुष्यों में गुणसूत्र की जो संख्या आपकी रहती है वो टोटल 46 रहती है, लेकिन वो जोड़े में रहती है, तो वो कितने जोड़े हो जाते हैं? 23। कई बार बच्चे पढ़ते हैं कि भाई गुणसूत्रों की संख्या 23 जोड़े, तो उनको 23 तो याद रहता है, जोड़े भूल जाते हैं।
ठीक, तो वहां पर वो आंसर जल्दबाजी में उनको तेईस दिखता है और वो तेईस लगा देते हैं। मैं वही बोल रहा हूं कि जो प्रश्न आपको आता है उसमें गलती नहीं करना है, अगर उसमें गलती कर दी तो फिर आप सिलेक्शन से काफ़ी ज़्यादा दूर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर इसका जो, अरे तेईस नहीं है, अभी अभी मैंने आपको बताया वो तेईस जोड़े में रहेगा। इसका आंसर जोड़ा कहाँ लिखा है, कहीं लिखा है क्या? नहीं लिखा है, तो इसका आंसर कौन सा रहेगा? छियालीस। ये ध्यान रखिएगा, इसका आंसर 46 आपका रहेगा। अगर यहाँ लिखा होता तेईस जोड़े, छियालीस जोड़े, चालीस जोड़े, बत्तीस जोड़े, तो आंसर क्या लगाते आप? तेईस जोड़े लगाते। या फिर यहाँ ऑप्शन में केवल तेईस ही होता, छियालीस नहीं दिया होता, तो फिर आप आंसर तेईस लगाते, तो फिर ये मानकर चलते कि वो जोड़े पूछ रहे हैं। लेकिन यहाँ तेईस और छियालीस दोनों ही दिया है। अरे बिल्कुल, यहाँ देखो जरा, गलत नहीं करना है, हम चाहते हैं कि बिल्कुल बिल्कुल गलत ना हो इसमें। चलो बताओ, मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या कितनी है? तो छियालीस। समझ में आया ये प्रश्न आपका? भाई तेईस जोड़ों की अगर मैं बात करूंगा तो तेईस जोड़ों में आपको याद रखना है कि तेईस जोड़े में से जो आपके बाईस जोड़े होते हैं, ठीक है, उनको ऑटोसोम्स कहा जाता है। भाई बाईस जोड़ों को क्या बोला जाता है? ऑटोसोम्स। और ये ऑटोसोम्स क्या करते हैं? तो लिंग को छोड़कर अन्य कारकों का निर्धारण करते हैं। तेईसवां जोड़ा क्या करता है? तो ये लिंग का निर्धारण करता है। तो लिंग का निर्धारण शिशु में किस जोड़े के द्वारा होता है? तेईसवें जोड़े के द्वारा होता है। महिलाओं में ये जो जोड़ा होता है ना, तो महिलाओं में इस जोड़े को एक्स एक्स और पुरुष में जो जोड़ा होता है वो पुरुष में आपको याद रखना है that is the X Y. ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। जीव में माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए किसका रहता है? बताइए, बहुत प्यारा प्रश्न है, बताइए इसका आंसर बताइए कि जीव में माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए किसका रहता है? हाँ <laughs> देखिए यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए की जब हम लोग बात करेंगे तो हमारे अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया का डीएनए होता है, देखो कोशिका में डीएनए केंद्रक के अंदर पाया जाता है, इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है और लवक में पाया जाता है। हमारी कोशिका, जंतु कोशिका के अंदर लवक नहीं पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। तो डीएनए की उपस्थिति दो जगह, एक केंद्रक में और एक माइटोकॉन्ड्रिया में। हमारी बॉडी के अंदर जो केंद्रक का डीएनए है वो माता और पिता दोनों का है, ठीक, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया का जो डीएनए है वो केवल माँ का डीएनए, ये आपको याद रखना है, वो केवल माँ का डीएनए। इसमें मैं वही बोल रहा हूँ कि बच्चे गलती करेंगे, आंसर लगा के आएंगे माता और पिता दोनों का, लेकिन इसका जो सही आंसर आपका होगा ना, बिल्कुल नहीं, इसका जो सही आंसर होगा वो करेक्ट, मोस्ट करेक्ट आंसर जो रहेगा वो कौन सा रहेगा? माता का। ये ध्यान रखना कि हमारी बॉडी के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रियल सी नहीं है, ध्यान से दिन सुनिएगा, इसका जो आंसर है ओनली मदर। आपकी बॉडी के अंदर केवल आपकी माँ का माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए रहता है, आपकी माँ के अंदर उनकी माँ का रहेगा, उनकी माँ के अंदर उनकी माँ का रहता है, ये ध्यान रखना।
भाई ऐसे ही प्रश्नों के लिए तो यहाँ MCQ Series लाई गई है कि आपको कंफ्यूजन ना हो और आप इजीली कर पाएँ। अगर ये प्रश्न में होता कि जीव में डीएनए किसका रहता है तो फिर यहाँ लगता कि माता और पिता दोनों का रहता है। समझ आ रही बात जो मैं बोल रहा हूं? चलिए नेक्स्ट प्रश्न, जन्म के बाद मानव की किस ऊतक में कोशिका विभाजन नहीं होता? हाँ, क्वेश्चन में दम है ना, ऐसे ही क्वेश्चन तो लेकर आए हैं आपके लिए कि जिसमें मजा आए आपको। बताइए, जन्म के बाद, जन्म के बाद मानव में, मानव के किस ऊतक में कोशिका विभाजन नहीं होता? ए, सी, कुछ लोग ए दे रहे हैं, कुछ लोग सी दे रहे हैं, कुछ लोग बी दे रहे हैं। देखो यहां पर आपको याद रखना है कि इसका जो सही आंसर होगा वो रहेगा आपका नर्वस न्यूरॉन्स। तो आपको याद रखना है कि न्यूरॉन्स में कोशिका विभाजन नहीं होता है। तो जो नर्वस टिश्यूज आपके होते हैं, न्यूरॉन्स आपके रहते हैं, उनमें कोशिका विभाजन नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ आपको याद रखना है। तो इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा आपका? बी होगा। ठीक है, चलिए इसका सही आंसर होगा बी, सी नहीं होगा, इसका आंसर बी होगा, तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे हम लोग। बताइए जरा, ये बताइए, इस प्रश्न का आंसर ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं अभी अभी। बताइए जरा इसका आंसर क्या रहेगा? बताइए, निम्नलिखित में से कौन पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर करता है? Which of the following create difference in plant cell and animal cell. कौन सी ऐसी चीज है जो एक में तो पाई जाती है दूसरे में नहीं पाई जाती? बताइए इसका सही आंसर कौन सा होगा, जल्दी बताइए। पादप कोशिका में तो रहेगी लेकिन जंतु कोशिका में नहीं रहेगी। एनिमल सेल में एब्सेंस रहेगी लेकिन प्लांट सेल में आपका प्रेजेंट रहेगी। इसका सही आंसर कुछ लोगों ने ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है। इसका सही आंसर आपको याद रखना है लवक और कोशिका भित्ति। लवक और कोशिका भित्ति प्लास्टिड्स, ठीक, जो रंगों के लिए उत्तरदायी होते हैं, भोजन संग्रहण के लिए, फूड स्टोरेज के लिए उत्तरदायी होते हैं और खाना बनाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक, तो जो लवक होते हैं वो आपके प्लांट सेल के अंदर पाए जाते हैं, कोशिका भित्ति भी केवल प्लांट सेल के अंदर पाई जाती है।
वो एनिमल सेल के अंदर नहीं पाई जाती है। ये चीज़ आपको याद रखना है। एक चीज़ और कि जो लवक आपका होता है और माइटोकॉन्ड्रिया होता है, इन दोनों को स्वायत्त कोशिकांग कहा जाता है। कुछ मामलों में ये निर्णय लेने में स्वतंत्र होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, तो उनको ऑटोनोमस ऑर्गेनल्स के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो ऑटोनोमस ऑर्गेनल्स कौन से होंगे आपका? लवक और माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो इन, क्योंकि इनके अंदर डीएनए उपस्थित होता है, ठीक है, बिल्कुल। इसका सही आंसर कौन सा होगा? तो लवक एवं कोशिका भित्ति, ठीक है। चलें आगे, बताइए जरा सही आंसर बताइए इसका। कोशिकीय श्वसन स्थल, राइबोसोम, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ribosome, lysosome, mitochondria, endoplasmic reticulum, ER जिसको कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। बताइए कहां पर कोशिकीय श्वसन आपकी क्रिया होता है? बहुत बढ़िया, इसका तो आंसर आप दे ही देंगे कि कोशिकीय श्वसन जो होता है, भोजन का ऑक्सीकरण, oxidation of the food, anaerobic respiration, cellular respiration, ये सब कहाँ होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में। ये ध्यान रखना। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? तो इसका सही आंसर आपको याद रखना है कि माइटोकॉन्ड्रिया रहेगा, ठीक। कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है इसको, क्योंकि ऑक्सीजन और ग्लूकोज से ये एटीपी आपका बनाता है, साथ में CO2 बनाता है, वाटर भी बनाता है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, अंतः प्रद्रव्यी जालिका ईआर के बारे में आपको याद रखना है। दो तरह के ईआर होते हैं, एक होता है आरईआर, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और एक होता है एसईआर। आरईआर पे प्रोटीन का निर्माण होता है और एसईआर पे लिपिड्स का निर्माण होता है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखना है, कभी आपसे प्रश्न पूछ लिया तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बताइए, ये भी तगड़ा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। बताइए कौन-कौन इसका उत्तर देने में सक्षम है। पहिया गोल गोल घूमने लगा है, बफरिंग होती है तो पहिया गोल गोल घूमता है, तो उसको बैक करके थोड़ा सा देख लिया करो, लेकिन बैक में फिर लाइव चैट नहीं कर पाओगे तुम। बताइए इसका आंसर कोई तो दीजिएगा, कोई तो biology का विशेषज्ञ होगा तुम में से जिसके biology जिसने पढ़ी होगी कभी। इसका सही आंसर बताइए, किस अवस्था में जाने पर कोशिका का आगे की तरफ विभाजन नहीं होता? देखो यहाँ पर जब हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर इसका जो आंसर मैं आपको बता देता हूँ, अभी तक इसका आंसर नहीं दिया, सब लपेट ही रहे हैं। ये जी टू होगा, एस होगा, बिल्कुल आउट ऑफ माइंड ही जाएगा। और mppsc में ऐसे ही प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं, आप उठा के देखो biology में अंदर घुस के वो प्रश्न पूछ रहे हैं, समझ आ रहा है?
हमको पता है कि अमाशय के अंदर एचसीएल का निर्माण होता है, लेकिन अब वो ये नहीं पूछ रहे कि अमाशय के अंदर एचसीएल, वो पूछ रहे हैं कि अमाशय की कौन सी सेल के अंदर होगा। ठीक, देखो, हाँ, एक ने आंसर सही दिया है, अनिल कुमार रजक ने। आंसर इसका जो रहेगा वो रहेगा जी जीरो, ये ध्यान रखना, इसका आंसर रहेगा जी नॉट फेज इसको कहा जाता है। ठीक, तो कोशिका का विभाजन नहीं करेगी, कोशिका अपनी अलग-अलग अवस्थाओं में जाती है। पूरी कोशिका का एक चक्र होता है। कैसे? कोशिका आपकी बनेगी, अपना काम करेगी, फिर विभाजित हो जाएगी। तो आपको याद रखना है, इस पूरे को हम लोग जानते हैं किस नाम से, आपका कोशिका चक्र के नाम से। ठीक है, सेल साइकिल के नाम से जाना जाता है। इसको इंग्लिश में किस नाम से जानेंगे? सेल साइकिल। ठीक है, सेल साइकिल के नाम से हम लोग जानेंगे। अब सेल साइकिल की हम लोग बात करेंगे तो इसकी दो अवस्थाएं होती हैं। कोशिका बनेगी, विकसित होगी, अपना काम करेगी, तो उस अवस्था को कहा जाता है इंटरफेस। उस अवस्था को हम अंतरावस्था के नाम से जानते हैं। इसको किस नाम से जाना जाता है? तो इंटरफेस के नाम से जाना जाता है। ध्यान से सुनिएगा, पहला प्रश्न मैंने आपको बताया था कि कोशिका विभाजन की सबसे लंबी अवस्था प्रोफेस, पूर्वावस्था। लेकिन अगर आपसे प्रश्न में पूछा गया कि कोशिका चक्र की सबसे लंबी अवस्था, तो वहां एक ऑप्शन में प्रोफेज भी होगा और एक ऑप्शन में अंतरावस्था भी होगा। आपको आंसर लगाना है इंटरफेस। कोशिका चक्र की सबसे लंबी अवस्था जो आपको लगाना है वो आपको याद रखना है इंटरफेज आपको लगाना है। समझ आ रहा है? इस इंटरफेस के अंदर की अवस्थाएं होती है। पहले आपका जीवन होता है, अगर कोश-, ये जीवन में गैप वन कोशिका विकसित होती है, अगर कोशिका जी नॉट में चली गई तो फिर इसका आगे की तरफ विभाजन नहीं होता। लेकिन अगर कोशिका जी नॉट में नहीं गई तो वो जी टू में जाएगी और जी टू के बाद फिर एस में जाएगी। एस को बोला जाता है सिंथेसिस, और सिंथेसिस अवस्था में, संश्लेषित अवस्था में डीएनए की मात्रा दुगनी हो जाती है। तो यहां पर आपको याद रखना है कि एस अवस्था में क्या होता है, तो डीएनए दुगना हो जाता है। एक प्रश्न ये भी आपका बनता है डेप्थ में कि कौन सी अवस्था में डीएनए दुगना हो जाएगा, तो एस में। फिर इसके बाद फिर क्या होता है, तो फिर हमारी माइटोसिस या एमफेस अवस्था आती है, जहां पर कोशिका का क्या होगा, विभाजन। और कोशिका विभाजन में आपको याद रखना है कि पहला जो विभाजन आपका होगा वो केंद्रक का होता है। तो केंद्रक का जो विभाजन आपका होता है, न्यूक्लियस का जो विभाजन होता है, उसमें फिर वही अवस्थाएं आती हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज, जो सबसे पहला प्रश्न हमारा था। तो आपको समझ आ गया होगा कि अगर मैं कोशिका विभाजन की बात करूंगा, सेलुलर डिवीजन की बात करूंगा, तो यहां पर उसकी सबसे लॉन्गेस्ट स्टेट जो रहेगी वो प्रोफेज रहेगी। लेकिन अगर मैं सेलुलर साइकिल की बात करूंगा, कोशिका चक्र की बात करूंगा, तो उसकी सबसे लंबी अवस्था हमारी जो रहेगी वो इंटरफेज रहेगी। इंटरफेज भी अलग-अलग अवस्थाओं में, गैप वन विकसित होती है कोशिका, गैप टू में कोशिका विभाजन की तैयारियां, एस फेज में डीएनए दुगना करेगा, जी नॉट में अगर ये चली गई तो फिर कोशिका विभाजन नहीं होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, जी नॉट। समझ आ गया? तो चारों चीजें आपको आई थिंक आई होप आपकी क्लियर हो गई होंगी।
ठीक, और मैं आशा करता हूं कि इस तरह का प्रश्न आएगा तो आप इसको बिल्कुल छोड़कर नहीं आएंगे। ठीक है, चलिए केंद्रक के बाद फिर साइटो, ये नॉर्मली आपका आ, ये केंद्रक द्रव्य, सॉरी कोशिका द्रव्य जो होता है उसका विभाजन आपका होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए जरा, रक्त क्या है? व्हाट इज द ब्लड? जिसको देख के हम डर जाते हैं, देखा होगा ना कि कहीं रक्त देख लिया तो चक्कर आ जाते हैं, लड़कियों को थोड़ा ज्यादा आ जाते हैं। अरे श्रीलंका पचास रन पे ऑल आउट, तुम मत हो जाना पचास रन पे ऑल आउट mppsc में, कुछ नहीं होगा। अपने को मोर देन एट्टी चाहिए वहां पर। श्रीलंका को होने दो आउट, कोई दिक्कत नहीं है, अब जीत ही जाएंगे, उसको देखने का मतलब ही नहीं। आज तो बैटिंग तो ठीक है, बॉलिंग आपका देखने का था, तो मैं चाहता हूं कि तुम बिल्कुल भी श्रीलंका नहीं बनना। चलो यहां देखो जरा, बताइए जरा इसका आंसर क्या होगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहां पर जो आंसर आपका निकल के आ रहा है कि रक्त क्या है, तो रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है, ये ध्यान रखना। ब्लड अंग नहीं है, कोशिका नहीं है, ये क्या है, तो ये तरल संयोजी ऊतक होता है। ठीक, सबसे छोटी इकाई कोशिका, उससे बड़ा टिश्यू ऊतक, उससे बड़ा अंग ऑर्गन, फिर बहुत अंगों से मिलकर ऑर्गेनल सिस्टम, और ऑर्गेनल सिस्टम से एक पूरा सजीव की बॉडी बनती है। तो मानव की पूरी संरचना जो बनेगी वो आपका ये बनेगी। रक्त के बारे में आपको याद रखना है कि रक्त की जो प्रकृति होती है वो कैसी होती है, क्षारीय होती है। ठीक है, तो रक्त की जो प्रकृति रहती है वो क्षारीय रहती है। रक्त के अंदर प्लाज्मा पाया जाता है। रक्त के अंदर आप देखेंगे तो रक्त, ठीक, रक्त के अंदर क्या क्या पाया जाता है, तो प्लाज्मा पाया जाता है। ठीक, प्लाज्मा के अंदर एक प्रोटीन होता है जिसको फाइब्रिनोजन कहा जाता है। प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन निकाल दिया तो ये बचा हुआ प्लाज्मा क्या कहलाता है आपका, हाँ बचा हुआ प्लाज्मा क्या कहलाता है आपका, सीरम कहलाता है। अगर इसमें से मैंने प्रोटीन को निकाल दिया, वो प्रोटीन कौन सा है, तो सिंपल आपको याद रखना है फाइब्रिनोजन, और इसको मैंने निकाल दिया तो प्लाज्मा को किस नाम से जाना जाएगा आपका, सीरम के नाम से जाना जाता है। ठीक, रक्त के अंदर रक्त कणिकाएं भी होती हैं, आरबीसी पाया जाता है, डब्ल्यूबीसी पाया जाता है, और यहाँ पर प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे की तरफ बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न बताइए जरा, कोशिका झिल्ली क्या होती है? भाई आरबीसी क्या काम करता है? ऑक्सीजन को ले जाने का काम करता है। डब्ल्यूबीसी को शरीर का डॉक्टर कहा जाता है। प्रतिरक्षी तंत्र के लिए डब्ल्यूबीसी जिम्मेदार होता है, व्हाइट ब्लड सेल जिम्मेदार होती है। प्लेटलेट्स रक्त का थक्का बनाने में जिम्मेदार होती है। इंदौर में नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत होती है क्या?
बताइए इसका आंसर कौन सा होगा? कोशिका झिल्ली कैसी होती है? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। कई बच्चों ने आंसर सी दिया है, कई बच्चों ने आंसर बी दिया है। इसका सही आंसर जो होगा, correct answer will be the आपकी अर्धपारगम्य, ठीक है। तो वो कुछ पदार्थों को अंदर जाने की अनुमति देती है, कुछ पदार्थों को बाहर जाने की, सारे पदार्थ अंदर नहीं आ सकते, सारे सब्सटेंस बाहर नहीं जा सकते, इसको बोला जाता है अर्धपारगम्य या इसको चयनात्मक पारगम्य कहा जाता है। बिल्कुल, ब्लड की पीएच वैल्यू 7.42 के आसपास रहती है। अर्धपारगम्य, ध्यान से समझिएगा, चयनात्मक पारगम्य सेलेक्टिवली परमेबल, चयनात्मक पारगम्य अर्धपारगम्य बात एक ही है, ठीक। कोशिका झिल्ली आपकी अर्धपारगम्य होती है, लेकिन कोशिका भित्ति लिखा होता, सेल वॉल लिखा होता, तो आपको याद रखना है। देखो यहाँ देखो, आपस में बातचीत मत किया करो, तुम लाइव चैट पे पढ़ने आती हो कि आपस में दोस्ती करने के लिए आते हो? दोस्ती सिलेक्शन के बात करना। देखो जरा यहाँ पर देखो, पारगम्य की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर जो सेल वॉल होती है, जो केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, तो सेल वॉल कैसी होती है? तो पारगम्य होती है, ठीक। सेल वॉल कठोर होती है, ठीक है, और यहाँ पर सेल वॉल क्या होगी? कठोर, जबकि कोशिका झिल्ली सेल मेम्ब्रेन कैसी रहती है? मुलायम, ठीक। कोशिका भित्ति पारगम्य होती है, ठीक है। कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति यहाँ वहाँ की बातें नहीं कर रहा है, मैंने पहले कल भी मना किया था, ठीक। यहाँ देखो, कोशिका भित्ति जो होती है वो कठोर होती है, कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, जबकि कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? तो प्रोटीन और लिपिड्स की बनी होती है। तो ये किससे निर्मित होगी? तो सिंपल आपको याद रखना है कि भाई जो प्रोटीन होता है और लिपिड्स होता है उससे ये पर्टिकुलर आपकी निर्मित होती है, फॉर्म्ड होती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। बताइए जरा, पित्त रस का निर्माण किस अंग के द्वारा होता है? पित्त रस का निर्माण, ठीक है, बाइल जूस। हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे जूस मिलते हैं, एक तो बाहर मिलते हैं जूस, एप्पल का जूस, मौसमी का जूस। बताइए जरा इसका सही आंसर कौन सा होगा? पित्त रस, बाइल जूस। हमारी बॉडी के अंदर खाने को पचाने के लिए बहुत सारे जूसेस आपके रहते हैं, तो पित्त रस का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? हाँ मुझे पता है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हाँ इसमें मैक्सिमम लोग जो आंसर लगाएंगे वो कौन सा लगाएंगे आपका? सी, क्योंकि पित्तरस पित्ताशय कनेक्शन मैच हो रहा है, कनेक्शन मैच हुआ टिक लगा दिया। अरे भाई कनेक्शन मैच नहीं करना है, पित्ताशय गॉल ब्लैडर क्या करता है? इसको स्टोर करके रखता है, लेकिन बनाने का काम नहीं करता है, ये ध्यान रखना। बनाने का जो काम करता है वो कौन करता है? लिवर करता है।
लीवर नहीं लिवर, ठीक है, उसको लीवर अलग चीज़ होती है, लिवर अलग चीज़ होती है, दोनों में अंतर होता है। तो आपको याद रखना है कि इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा, आपका यकृत होगा, लिवर होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा, लिवर। लिवर आपका सबसे महत्वपूर्ण ऑर्गन होता है बॉडी का, बहुत सारे इसके काम होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। ये पित्त रस को बनाने का काम करता है जो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट करेगा, बसा का पाइसीकरण करता है, बसा को पचाने के काम में आता है, ये ध्यान रखना। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा, लिवर होगा, ठीक। लिवर के बारे में कहा जाता है कि इसके अंदर पुनरुत्पादन की क्षमता होती है, इसके एक भाग को काट दिया जाए तो ये दोबारा से फिर उ-, उसी रूप में आपका आ जाता है। तो पुनरुत्पादन की क्षमता वाला कौन सा होता है आपका, ये संग्रहण यहाँ पे होता है, ठीक। एक प्रश्न और पूछा, अच्छा मैंने क्या बताया कि जो पित्तरस की अगर मैं बात करूंगा बाइल जूस की, तो बाइल जूस क्या काम करता है, तो सिंपल आपको याद रखना है कि ये क्या करेगा, बसा का पाइसीकरण। एक प्रश्न और पूछा जाता है कि अगर किसी के शरीर में से पित्ताशय को हटा दिया जाए तो क्या चीज़ नहीं पचेगी, तो बसा नहीं पचेगा, ठीक है। तो सिंपल आपको याद रखना है, विटामिन ए का भी बिल्कुल बहुत सारे उसके काम होते हैं, ग्लाइकोजन का भी संग्रहण करता है। तो आपको याद रखना है कि बसा का पाइसीकरण जो करेगा वो कौन करता है, तो वो आपका पित्तरस करता है। पित्ताशय बॉडी से निकाल दिए, कभी-कभी कोलेस्ट्रॉल की पथरी इसके अंदर हो जाती है तो निकालना पड़ता है, निकालना पड़ेगा तो उसको सलाह दी जाती है कि आपको बसा नहीं खाना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए जरा इसका सही आंसर। अपाचित भोजन से पानी का अवशोषण कौन करता है? भाई हम खाना खाते हैं, ठीक, पानी भी पीते हैं, कौन करेगा बताइए। इसका सही आंसर जो है वो है आपका बड़ी आंत। वेरी गुड, सी नहीं है, सी नहीं है। इसका सही आंसर कौन सा है? पानी का अवशोषण करने का जो काम करेगा, छोटी आंत भोजन का अवशोषण करती है। ध्यान से सुनिएगा, छोटी आंत क्या करती है? भोजन का अवशोषण करती है, लेकिन पानी का जो अवशोषण करेगा वो कौन करेगा? बड़ी आंत, लार्ज इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन भोजन का अवशोषण करता है, ये चीज आपको याद रखना है। तो उसका सही आंसर कौन सा होगा? बड़ी आंत, ठीक है। तो पानी का अवशोषण, जो भी पानी आप पीते हैं, ठीक, पानी नॉर्मली हम पीते हैं तो वो कहाँ चला जाता है? वो ब्लड में चला जाता है। कहाँ से जाता है? तो बड़ी आंत से चला जाता है ब्लड में, फिर किडनी उसको फिल्टर करके यूरिन के थ्रू बाहर आपका निकालती है। तो इसका सही आंसर जो है, ठीक है, तो उसका सही आंसर जो है वो कौन सा रहेगा? लार्ज इंटेस्टाइन रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए, पूर्ण पाचक रस किसे कहा जाता है? मतलब ऐसा रस जो अधिकतर चीजों को क्या करता है, पचाने का काम कर देगा। जो भी आप खाएंगे, कार्बोहाइड्रेट खाएंगे उसको, प्रोटीन खाएंगे उसको, वसा खाएंगे उसको। बताइए पूर्ण पाचक रस किसको कहा जाता है?
कईयों ने आंसर आपका बी, कईयों ने आंसर आपका डी, बी डी। देखो हाँ, दो आंसर आपके मिल रहे हैं। गैस्ट्रिक कौन सा? अग्नाशय, अग्नाशय रस। ये देखिए जो आंसर आपका ये दे रहे हैं ना, पैनक्रियाटिक जूस, अग्नाशय रस, ये सही है। तो पूर्ण पाचक रस किसको कहा जाता है? अग्नाशय रस को कहा जाता है। अग्नाशय पेनक्रियाज एक जूस बनाता है। पेनक्रियाज शरीर की एकमात्र ऐसी ग्रंथि होती है जो मिश्रित है, जो हार्मोन का भी प्रोडक्शन करती है और साथ में किसका करती है, आपका एंजाइम्स का भी करती है। तो सिंपल आपको याद रखना, हाँ एच सी एल अमाशय के द्वारा बनता है। तो सिंपल आपको याद रखना है कि अगर अग्नाशयी रस की बात करूंगा तो इसके अंदर वो सारे एंजाइम होते हैं जो भोजन को पचाने का काम करते हैं, इसलिए इसको कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस या पूर्ण पाचक रस के नाम से भी जाना जाता है। पित्तरस अभी अभी बताया, आंतरस जनरली आपको याद रखना है कि ये कहाँ पर, आंत्र ग्रंथियों के द्वारा, और जठर रस कहाँ पर, तो सिंपल आपको याद रखना है कि ये अमाशय के द्वारा, ठीक। और अमाशय के अंदर जठर रस जो होता है, गैस्ट्रिक जूस जो होता है, उसके अंदर एक अम्ल पाया जाता है, दैट इज एच सी एल, ठीक है। चलिए इसका सही आंसर कौन सा होगा आपका? अग्नाशयी रस होगा। चलें आगे, चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए जरा, लार में पाया जाने वाला एंजाइम, एंजाइम जो बड़े मॉलिक्यूल्स को छोटे मॉलिक्यूल्स में तोड़ने का काम करता है, बताइए इसका आंसर क्या रहेगा? टाइलिन रहेगा, पेप्सिन, ट्रिप्सिन, माल्टेज, क्या रहेगा? देखिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहां पर जो आंसर आ रहा है वो कौन सा आ रहा है? ए, और ए इसका परफेक्ट आंसर है, ठीक है। हमारी लार के अंदर, लार, लार सलाइवा, ठीक है, जो अच्छा भोजन देखने के बाद क्या होती है, मुंह में आती है, लार टपकाना सुना होगा आपने, क्योंकि वहां पर लार बन रही है ताकि वो अच्छा अच्छा भोजन क्या करें, मुंह के अंदर डालें, लार तैयारी कर रही है उस भोजन को पचाने के लिए। तो लार के अंदर एक एंजाइम आपका पाया जाता है जिसको हम टाइलिन के नाम से जानते हैं, और टाइलिन को ही एक नाम से और जाना जाता है अमाइलेज। तो अमाइलेज, सलेवरी अमाइलेज भी इसको कहा जाता है, चूंकि लार के अंदर होता है तो या तो टाइलिन मिलेगा ऑप्शन में या अमाइलेज मिलेगा। ये लार में पाया जाता है। ये क्या करता है, तो सिंपल आपको याद रखना है कि जो स्टार्च होता है खाने के अंदर, कार्बोहाइड्रेट मंड होता है, उसको कन्वर्ट करता है ये किसमें, आपका माल्टोज में। और आपके मुंह के अंदर 30% स्टार्च का पाचन हो जाता है, मतलब मुंह से ही पाचन आपका स्टार्ट हो जाता है और सबसे पहला पाचन मुंह से कार्बोहाइड्रेट का होता है, ठीक है। दूसरा पेप्सिन, ट्रिप्सिन, ये दोनों आपको याद रखना है कि किसको पचाने का काम करेंगे, प्रोटीन को। और प्रोटीन को किसमें तोड़ने का काम करेंगे, तो सिंपल आपको याद रखना है कि प्रोटीन का सबसे छोटा जो भाग होता है उसको अमीनो अम्ल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। माल्टेज क्या करेगा, तो माल्टेज एक एंजाइम होता है, इसका सही आंसर तो ए है, ठीक है, ए आंसर करेक्ट है। माल्टेज क्या करेगा, तो आपको याद रखना है कि जो माल्टोज होता है ना, माल्टोज, ये, ये पोषक पदार्थ में बताऊंगा, माल्टोज डाइसैकेराइड होता है। तो माल्टोज आपको याद रखना है, तो माल्टोज आपको याद रखना है कि ये क्या करेगा, तो सिंपल आपको याद रखना है कि ये माल्टेज एंजाइम माल्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम करेगा बस। और हमको क्या चाहिए, ग्लूकोज ही चाहिए, जितने कार्बोहाइड्रेट हैं लास्ट में जाके ग्लूकोज में ही टूटेंगे। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए। बताया था मैंने ऐसे प्रश्न आपके आएंगे। हमें पता है कि अमाशय के अंदर एच सी एल निर्मित होता है, ये पुराने ज़माने के प्रश्न हो गए। अब नए ज़माने का प्रश्न जो पीएससी पूछती है कि अब कौन सी कोशिका के अंदर आपका रहेगा, बताइए इसका आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर बताइए इसका। सी पेप्टिक कोशिका, ए म्यूकस कोशिका, बी डी बचाए लगा दो बीटा सेल, कहीं घूम गए होंगे इसमें। अरे बीटा कोशिका, वेरी गुड। वो तो और ऑप्शन नहीं दिए मैंने, A B C D E F G H, और होते तो तुम सब लगा देते। देखो जरा, ए म्यूकस कोशिका, इससे एच सी एल का निर्माण नहीं होता। ये म्यूकस का निर्माण करती है जो अमाशय के अंदर एक लेयर बनाता है और एच सी एल से अमाशय को सुरक्षित रखता है। ठीक, इसका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा पैराइटल। पैराइटल कोशिका क्या करती है, पैराइटल सेल एच सी एल का फॉर्मेशन करती है। तो एच सी एल का जो फॉर्मेशन करती है वो कौन करेगी, तो सिंपल आपको याद रखना है वो पैराइटल सेल करती है। पेप्टिक कोशिका क्या करेगी सर, तो आपकी अमाशय के अंदर पेप्सिन नाम का जो एंजाइम है उसको बनाने का काम करेगी, वो पेप्सिनोजन के रूप में रहता है। ठीक है, बीटा कोशिका इंसुलिन बनाती है, बीटा कोशिका अमाशय की होती नहीं, ये तीनों कोशिकाएं आपकी अमाशय के अंदर पाई जाती हैं, स्टमक में पाई जाती हैं। लेकिन बीटा कोशिका कहाँ पाई जाती है, तो ये अग्नाशय या पेनक्रियाज में पाई जाती है। और अग्नाशय किसका प्रोडक्शन करता है, इंसुलिन का। तो अग्नाशय की कौन सी कोशिका इंसुलिन को बनाने का काम करती है, तो सिंपल आपको याद रखना है वो बीटा कोशिका होती है जो इंसुलिन का निर्माण करती है। और इंसुलिन क्या करता है, तो ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करने का काम करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न बताइए, पाचन तंत्र के किस अंग में पाचन नहीं होता? कौन सा ऐसा अंग है कि जहां खाना पचता नहीं है? आपने खाना खाया वो छोटे छोटे टुकड़ों में नहीं टूटेगा। बताइए इसका आंसर कौन सा होगा? डी डी डी, हाँ बिल्कुल सही। इसका सही आंसर कौन सा है, ग्रास नली। यहां से लेकर यहां तक की आपकी जो नली होती है जिससे भोजन आपका आमाशय या पर्टिकुलर वहां पहुंचता है, वहां पर आपका भोजन का पाचन नहीं होता। ठीक, मुख से ही भोजन का पाचन स्टार्ट हो जाता है। मैंने अभी अभी बताया कि भोजन का पाचन मुख से ही स्टार्ट हो जाता है और मुख में तीस परसेंट स्टार्च कार्बोहाइड्रेट का पाचन आपका हो जाता है। आमाशय में भी पाचन होता है। आमाशय प्रोटीन पाचन का प्रोटीन पाचन सर्वाधिक होता है। तो आपको याद रखना है कि प्रोटीन का जो डाइजेशन ऑफ प्रोटीन होगा वो सबसे ज़्यादा कहाँ होगा? अमाशय के अंदर होगा। ठीक, छोटी आंत में सबसे ज़्यादा पाचन होता है। अगर प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि पाचन मोस्टली डाइजेशन जो होता है वो कहाँ होगा, तो सर्वाधिक पाचन जो होगा वो कहाँ होगा, तो छोटी आंत में होता है। यहाँ पाचन आपका नहीं होता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट प्रश्न, पाचन में अवशोषण की प्रक्रिया किसके द्वारा संपन्न होती है? भाई हमने खाना खाया, खाना छोटे-छोटे भागों में टूट गया, अब उसको कहाँ जाना है? ब्लड के अंदर। इस प्रोसेस को कहा जाता है अवशोषण। तो अवशोषण की प्रक्रिया कहाँ होती है बताओ जरा। आपने सुना होगा सर छोटी आंत में होती है, बिल्कुल आंसर भी छोटी आंत है, लेकिन यहाँ छोटी आंत तो दिया ही नहीं है। फिर बताओ आंसर क्या रहेगा? तुम लगा के आओगे डी, जबकि डी नहीं है, इसमें से एक आंसर है। अल्फा कोशिका अग्नाशय की कोशिका होती है, इसका जो आंसर है वो सी नहीं है, इसका आंसर है बी। ये ध्यान रखना, छोटी आंत में एक संरचना होती है जिसको बिली लाइक संरचना कहा जाता है। वो क्या करेगी, वो उस भोजन को रक्त में पहुंचाने का काम करती है, तो ये इसका सही आंसर है। एल्वियोलाई कहाँ की कोशिका होती है, तो फेफड़ों की। तो फेफड़ों की जो कोशिका होती है वो लंग्स की जो कोशिका रहेगी वो आपका एल्वियोलाई रहती है, और ये क्या काम करती है, तो ये गैसों का एक्सचेंज करती है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, CO2 को बाहर निकालेगी, ऑक्सीजन को अंदर डालेगी by the process of diffusion, diffusion विसरण की प्रक्रिया के द्वारा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, बी आंसर होगा। अल्फा कोशिका कहाँ पाई जाती है, तो ये पेनक्रियाज में पाई जाती है, अग्नाशय में पाई जाती है, ठीक है। और ये क्या करेगी, तो ये एक एंजाइम को निकाल, सॉरी हार्मोन को निकालने का काम करती है जिसको ग्लूकागोन के नाम से जाना जाता है। बीटा कोशिका इंसुलिन को निकालती है, ठीक। तो इसका सही आंसर होगा दैट इज बी, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, बताइए जरा क्रिप्ट्स ऑफ लीवरहुकन किसे कहते हैं, कहां पाया जाता है? यह भी नया ही प्रश्न होगा आपके लिए। क्रिप्ट्स ऑफ लीवरहुकन, biology में थोड़े अच्छे ही प्रश्न करके जाने हैं आपको। बताइए जरा ये किस जगह का पार्ट आपका है? क्या ये आंत्र ग्रंथियों का पार्ट है, क्या ये अग्नाशय की ग्रंथियों का पार्ट है, क्या ये अमाशय की ग्रंथियों का पार्ट है, क्या ये अश्रु ग्रंथियों का पार्ट है?
देखिए यहाँ पर जब हम लोग बात करते हैं ना क्रिप्ट्स ऑफ लीवरहुकन की, आपको याद रखना है कि यहाँ आपकी आंत जो होती है ना, छोटी आंत, छोटी आंत भी क्या करती है, आंतरस को निकालने का काम करती है। तो जो आंतरस आपकी निकलती है, वो आंतरस जो रहता है उस भाग को कहा जाता है क्रिप्ट्स ऑफ लीवरहुकन। ठीक, अग्नाशय की ग्रंथियों की जब हम लोग बात करते हैं तो उसको आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहा जाता है, लैंगरहैंस की दीपिकाएं, ये ध्यान रखना। तो इसका जो सही आंसर होगा, जैसे अग्नाशय की ग्रंथियों की बात की, तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता क्या कि लैंगरहैंस की दीपिकाएं क्या हैं, तो आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, तो फिर आंसर क्या लगाते हैं, तो फिर आंसर लगाते हैं आप ये, आपने किताबों में ये पढ़ा होगा, ठीक, उस आधार पे आपको आंसर लग रहा है कि अग्नाशय की ग्रंथियां होंगी, नहीं, इसका सही आंसर कौन सा है, तो ये आंत्र ग्रंथि। और आंत्र ग्रंथि क्या निकालेगी, तो आंतरस को निकालने का काम करती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, अवशोषित पदार्थ को शारीरिक पदार्थ में परिवर्तित करने की प्रक्रिया। भाई हमने जो खाना खाया, भाई हमने जो खाना खाया वो क्या है, तो वो नॉर्मली आपको याद रखना है कि जैसे गाजर खाई, और गाजर के अंदर विटामिन ए पाया जाता है। अब वो विटामिन ए क्या करेगा, आंखों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आंखों के लिए जो प्रोटीन बनाएगा, तो वही चीज़ पूछी गई है कि पर्टिकुलर, तो पर्टिकुलर आप देखेंगे कि अवशोषित पदार्थ को शारीरिक पदार्थ में, the process of converting absorbed food into the body is called, इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, तो इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को हम लोग स्वांगीकरण के नाम से जानते हैं, एसिमिलेशन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा ना, अंतर्ग्रहण नहीं, इसको वो क्या बोला जाएगा, एसिमिलेशन। तो वो प्रोसेस होती है एसिमिलेशन। पाचन की तीन प्रोसेस होती हैं, पहला क्या होगा, अंतर्ग्रहण आपका होता है, उसके बाद पाचन होता है, फिर एसिमिलेशन होता है, अवशोषण होता है, फिर एसिमिलेशन होता है, और उसके बाद फिर उत्सर्जन आपका हो जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, अपेंडिक्स किसका भाग है? सुना होगा ना आपने, अपेंडिक्स का दर्द हुआ, अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ। तो अपेंडिक्स की अगर मैं बात करूंगा तो अपेंडिक्स किसका भाग है, तो अपेंडिक्स जो भाग होता है वो बड़ी आंत का होता है, और बड़ी आंत में एक पार्ट होता है सीकम, अवशेषी अंग है, डॉक्टर ऑपरेशन करते हैं, काट के बाहर निकाल देते हैं। और आपको याद रखना है कि बड़ी आंत में एक भाग होता है जिसको बोला जाता है सीकम, तो सीकम का ये एक्सटेंडेड क्या होता है, पार्ट होता है। ठीक, तो इसका सही आंसर कौन सा है, बी बॉम्बे। चलिए, मानव का प्रमुख श्वसन अंग कौन सा है, बताइए, इसका आंसर बताइए जरा। मानव का प्रमुख श्वसन अंग कौन सा है? फेफड़े, नाक, श्वास नली, लैरिंक्स। हाँ, उसका आंसर बड़ी आंत होगा।
बताइए। ये ध्यान रखना, कई लगाएंगे इसमें नाक, सांस ले ली, श्वसन तो नाक ही होगा। भाई नाक से तो केवल सांस अंदर जाती है, जहां पर गैसों का एक्सचेंज हो रहा है, मतलब जो ऑक्सीजन जा रहा है वो ब्लड में मिल रहा है, उसको कहा जाता है श्वसन अंग, उसको सेलुलर रेस्पिरेटरी ऑर्गन आपका कहा जाता है। तो that is, ये आपको याद रखना है। इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? फेफड़े, ठीक है। और फेफड़ों की जो इकाई होती है वो मैंने आपको बता दी है, और एल्वियोलाई। और कोरोना वायरस ने जो अटैक किया था वो फेफड़ों पर ही किया था। श्वास नली नॉर्मली रहती है, लैरिंग्स क्या करेगा तो आपको याद रखना है कि ये वॉइस बॉक्स होता है। ध्वनि उत्पादन आपके बॉडी में या आपके द्वारा ध्वनि उत्पादन जो होता है वो गले में वॉइस बॉक्स के थ्रू आपका होता है। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा आपका? डी। इसका सही आंसर ए है। और लैरिंग्स क्या करेगा? ध्वनि का उत्पादन करता है। बताइए कौन सा ऐसा भाग होता है, बताइए जरा, इसका सही आंसर दीजिए। कौन सा ऐसा भाग है जहां पाचन नली और श्वास नली, फूड पाइप मतलब डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट मतलब फूड पाइप और आपका जो ट्रैकिया है वो एक जगह मिलते हैं, मतलब दोनों का कॉमन पार्ट कौन सा है, which is the common part of the particular आपका ये uh, जो uh, आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम है, मतलब जो आपका श्वसन तंत्र है और पाचन तंत्र है, दोनों का कॉमन पार्ट कौन सा होता है? इसका सही आंसर रहेगा, बताइए कौन दे रहा है इसका डी, कुछ तो भी आंसर लगा रहे हो तुम। इसका सही आंसर रहेगा ग्रसनी, फेरिंग्स। फेरिंग्स जो रहता है वो दोनों का क्या होता है, कॉमन पार्ट होता है। और जब भी हम खाना खाते हैं ना तो श्वास नली ढक जाती है, और उसको ढकने के लिए जो पर्टिकुलर एक ढक्कननुमा संरचना होती है उस संरचना को हम लोग एपिग्लोटिस के नाम से जानते हैं, ठीक है, इसको एपिग्लोटिस कहा जाता है। इसका सही आंसर कौन सा है? तो इसका सही आंसर है दैट इज द ए, ग्रसनी, ठीक है। ग्रास नली नहीं है, लैरिंग्स नहीं है, श्वास नली नहीं है। बताइए, बहुत प्यारा प्रश्न है। Where does glycolysis process take place? Glycolysis की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है बताइए? केंद्रक द्रव्य में होती है, कोशिका द्रव्य में होती है, माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, लाइसोसोम में होती है, कहाँ होती है बताइए? देखो लाइव चैट पे यहाँ वहाँ की बातें नहीं करनी है, कौन क्या कर रहा है आपको उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। चलिए, इसका जो सही आंसर होगा वो आपको लगेगा कि सी है ना, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, वो है कोशिका द्रव्य।
ये ध्यान से सुनना, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर आपको याद रखना है तो ग्लाइकोलाइसिस होता क्या है। जैसे ग्लूकोज कोशिका के अंदर आपका जाएगा तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया होगा, ये क्या है, तो ये केंद्रक है। तो ग्लूकोज जैसे ही कोशिका के अंदर जाएगा तो कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म के अंदर ये किसमें टूट जाएगा, पायरुविक एसिड में टूटेगा, पायरुविक अम्ल में टूटेगा। इस प्रोसेस को कहा जाता है ग्लाइकोलाइसिस। ये कहाँ संपूर्ण हो रही है, यहाँ पर ये पायरुविक एसिड ऑक्सीजन के साथ माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा तो माइटोकॉन्ड्रिया में फिर क्रेब्स चक्र होता है, ठीक, जहां एटीपी का भरपूर मात्रा में क्या होगा, उत्पादन होगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर कौन सा है आपका, बी, कोशिका द्रव्य। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, श्वसन में CO2 का परिवहन अधिकतम किसके द्वारा होता है? How is the most of the CO2 transport during the respiration? बताइए जरा किस स्वरूप में आपका रहेगा, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या रहेगा, कोशिश कीजिए, बताइए। अरे भाई इसका आंसर नहीं दिए, चलो इसका आंसर जो होता है वो किस स्वरूप में होगा, तो आपको याद रखना है बाइकार्बोनेट। ठीक, ऑक्सीजन का तो पता है हमें, ऑक्सीजन का तो हम पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, हीमोग्लोबिन ले जाता है। लेकिन यहां पर अगर CO2 पूछ लिया तो क्या करोगे, तो CO2 अलग-अलग स्वरूप में जाता है, प्लाज्मा में घुलकर भी जाता है, बाइकार्बोनेट में भी जाता है, कुछ मात्रा ग्लोबिन के भी द्वारा, हीमोग्लोबिन के द्वारा भी जाती है, लेकिन अधिकतम मात्रा किस स्वरूप में जाती है, तो बाइकार्बोनेट के स्वरूप में जाती है। ठीक है, इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा आपका, बी होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, फेफड़ों के आयतन में परिवर्तन कौन करता है? भाई आप सांस लेते हैं, फेफड़े फूलते हैं, सांस छोड़ते हैं, फेफड़े पिचक जाते हैं। भाई आप सांस लेते हैं तो फेफड़े नहीं फूलते, फेफड़ा फूल रहा है इसलिए सांस अंदर जा रही है, इसको वाइल्स का नियम कहा जाता है। ठीक, जैसे जैसे आयतन बढ़ेगा दाब क्या होगा, कम हो जाएगा, अंदर का दाब कम, बाहर से सांस अंदर जाएगी। तो इसका सही आंसर होगा कौन सा, डायाफ्राम। पसलियां नहीं भैया, डायाफ्राम होता है। एक आपकी यहाँ संरचना होती है ऐसा गुम्बदाकार, अगर ये गुम्बदाकार रहेगी तो फेफड़े पिचके रहेंगे, और जैसे ये फ्लैट हो जाएगी तो फेफड़े क्या हो जाएंगे, फूल जाएंगे। तो यहाँ पर जो डायाफ्राम होता है वो फेफड़ों के आयतन में, इनके वॉल्यूम में क्या करता है, चेंज करता है, जिसके कारण आपका इनहेलेशन और एक्सहेलेशन की प्रोसेस होती है, मतलब ब्रीदिंग की प्रोसेस होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन बताइए जरा, इसका सही आंसर बताइए जरा। अनॉक्सी श्वसन, एन एरोबिक रेस्पिरेशन के द्वारा अंतिम उत्पाद क्या बनेगा? ये प्रश्न कल के लेक्चर में थोड़ा सा मैंने बताया था। ठीक, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, बताया था मैंने, और इस पर एक थोड़ा कमेंट भी किया था अगर आपको याद होगा।
कि जैसे ही एक चीज़ की बात होती है तो आपके मन में मंद मंद मुस्कान आने लगती है। बताइए ज़रा, अनॉक्सी शोषण की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ कौन सा अंतिम उत्पाद की बात हो रही है, अंतिम उत्पाद की। तो अनॉक्सी शोषण का मतलब कि जहां ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती। यहां पर इसका सही आंसर आपको याद रखना है कि अनॉक्सी शोषण वही किण्वन की जो प्रक्रिया होती है और फर्मेंटेशन की प्रक्रिया में आपको याद रखना है कि यहाँ पर लास्ट में जो प्रोडक्ट आपका निकलता है ईस्ट के द्वारा वो कौन सा रहता है, इथाइल अल्कोहल। अगर यहाँ ऑप्शन में इथाइल अल्कोहल नहीं दिया रहता तो फिर हम पायरुविक अम्ल लगाते, लेकिन ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, इथाइल अल्कोहल दिया हुआ है, तो इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा, इथाइल अल्कोहल होगा। ठीक है, चलिए तो आज की जो सीरीज़ है ये biology की Part- 1 वो आज स्टार्ट होती है। पार्ट 2 में फिर हम कल और मिलेंगे बाकी ऑर्गेनल सिस्टम के साथ। नमस्ते, thank you, thank you very much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए।